एक दिन एक लड़की ने अपने पिता से पूछा, पापा, क्या आप कभी मेरी वजह से वो रोए हैं? उसके ऐसा पूछने का कारण ये था कि उसने कभी भी अपने पिता को रोते हुए नहीं देखा था। इस सवाल के जवाब में पिता ने कहा, हाँ, एक बार ऐसा कुछ हुआ था जब तुम्हारी वजह से मैं रोया था। यह सुनकर लड़की उस बात को जानने के लिए उत्सुक हो गई कि आखिर वह क्या बात थी जिसने उसके पिता को रुला दिया था। इस उत्सुकता को शांत करने के लिए पिता वह किस्सा सुनाने लगा, बात उस समय है जब तुम आठ माह की थी। एक दिन मैंने तुम्हारे सामने तीन चीजें रखी, एक पेन, एक सिक्का और एक खिलौना। मैं ये जानना चाहता था कि तुम उन चीजों में से क्या उठाओगी। उनमें पेन बुद्धिमत्ता का प्रतीक था, सिक्का धन का और खिलौना मनोरंजन का प्रतीक था। मैं ये सब बस एक जिज्ञासा के कारण कर रहा था। मेरे लिए ये जानना बहुत रोचक था कि मेरी बेटी के लिए आगे जाकर क्या सबसे अधिक मायने रखेगा। मैं तुम्हारे सामने बैठकर बेसब्री से तुम्हारे अगले कदम का इंतजार कर रहा था। मैंने देखा कि कुछ देर बैठकर तुम उन चीजों को देखती रही, फिर घुटने के बल पर चलते हुए उनकी ओर बढ़ी। जब मैंने तुम्हें आगे बढ़ते हुए देखा तो मेरी धड़कनें मानो सी रुक गई। लेकिन अगले ही पल तुमने उन सभी चीजों को अपने हाथ से एक तरफ हटा दिया और आगे बढ़कर मेरी गोद में चली आई। बस यही वो पल था जब मेरा दिल भर आया था और तुम्हारी वजह से मैं रो पड़ा था। यह किस्सा सुनकर लड़की की आंखों में आंसू आ गए।